बाणी Swami Ji Maharaj धुन सुनकर मन समझाई। अगर हम Parmarth के रास्ते पर चलना चाहते हैं, कोशिश करते हैं, तो इसके दरमियान अगर कोई सबसे बड़ी रुकावट आती है तो वो हमारे मन की ही आती है। Swami Ji Maharaj हमें इन शब्दों के द्वारा यह समझाने का प्रयास करते हैं कि हम अपने मन को किस तरह से वश में कर सकते हैं और किस तरह हम Parmarth का रास्ता कमा सकते हैं। हम में से हर कोई Parmarth के रास्ते पर चलकर मालिक की खुशी प्राप्त करना चाहता है, हासिल करना चाहता है। इसी तरह अलग-अलग समय में जब भी कोई संत महात्मा आए, पीर पैगंबर आए, उन्होंने जो रास्ता बताया, उन्होंने हमें अंतर्मुख होने की प्रेरणा दी, लेकिन हम अंतर्मुख होने की बजाय बाहरमुखी होकर रह गए और बाहरमुखी रहते हुए हम अपने मन को काबू करने की कोशिश करते रहे। किसी ने मन को काबू करने के लिए अपना घर बार त्याग दिया, जंगलों पहाड़ों में चले गए। वहाँ पर जाकर मन को वश में तो क्या करना था, वहाँ पर जाने से उल्टा और ज़्यादा हमें कर्म उठाने पड़ गए, क्योंकि रहने के लिए छत की ज़रूरत, खाने के लिए भोजन, पहनने के लिए कपड़े की भी ज़रूरत होती है। और जब घर बार त्याग दिया, मांग कर खाना पड़ा, तो इससे तो मन काबू में क्या आना था, इससे तो और ज़्यादा इसके ऊपर कर्मों का बोझ पड़ गया। फिर किसी ने यह सोचा कि अगर मन को जितना ज़्यादा दिया जाए तो यह अक जाएगा, थक जाएगा और हार मान जाएगा। लेकिन इसका नतीजा उलट ही हुआ। अगर हम पुराने समय में जाएं तो देखें कितनी ही महिलाओं का जीवन बर्बाद हो गया, कितनी ही उन्होंने शादियां की राजों महाराजाओं ने, लेकिन उनके अंदर का काम शांत नहीं हुआ। इसी तरह कई ऋषि मुनियों ने भक्ति की तो किसी ने काम के वश आकर अपनी की हुई कमाई गवा, तो किसी ने क्रोध के वश में आकर अपनी की हुई कमाई को गवा दिया, किसी को श्राप दे दिया। इस तरह से हम अपने मन को काबू करने में असमर्थ रहे। जितने भी बाहर के साधन हैं, इनका जो असल उपदेश है वो हमें अंतर्मुख करने का ही उपदेश है।
अगर हमारा मन हमारे वश में है, काबू में है, तो इससे बड़ा दोस्त कोई नहीं। लेकिन अगर यह मन बेकाबू है तो इससे बड़ा कोई दुश्मन भी नहीं है। मन में कई बार विचार आता है कि मन एक है, दो है या फिर तीन है। क्या एक मन हमें अच्छे रास्ते लेकर जाता है और दूसरा मन हमें बुरे रास्ते या फिर हमें नीचे की ओर लेकर जाता है। कबीर साहब हमें मन के बारे समझाते हैं। कबीर मन तो एक है, भावें जहाँ लगाए, भावें गुर की भक्ति कर, भावें विषय कमाए। इस तरह मन दो या फिर तीन नहीं है, मन तो एक ही है। लेकिन अगर इसकी लगाम हमारे वश में है तो हमारा यह मित्र बनकर चलता है। लेकिन अगर हमारे वश में हमारा मन ही नहीं तो मन न जाने कितने ही खेल हमें खिलाता है। अगर मन वश में नहीं किया तो सारी उम्र मन की चाकरी गुलामी करने में निकल जाती है। मन को जो अच्छा लगता है मन वही खेल खेलता रहता है, लेकिन इंसान बेवश होकर मन के अधीन ही रहता है। मन के अधीन रहकर बुरे बुरे विषय विकार कमाता जाता है और वही अगले जन्मों में बुरे कर्मों का नतीजा बनकर सामने आ जाते हैं। और फिर जब रोता कुरलाता है तो इसकी कोई बात नहीं पूछता। मन की अवस्था को संत महात्मा बयान करते हैं, ए मन अंधा मैला है किस आख सुनावां। इस समय जो मन की अवस्था है उसके आगे माया का पर्दा पड़ा हुआ है। इसको अज्ञानता है, इसको सच्चाई के बारे पता ही नहीं, और जिसके चलते ना तो यह अपने असल की पहचान कर पाता है और ना ही यह जान सकता है कि इसको क्या करना चाहिए जिससे यह मुक्ति हासिल कर सके। जन्म जन्म की इस मन को मल लागी काला होया सिहा। मन के ऊपर यह जितने भी विकार हैं यह आज के नहीं हैं, यह जन्मों जन्मों के हैं, जिसके बारे हम चर्चा कर रहे हैं कि मन को अपनी अवस्था का पता ही नहीं कि कौन से कर्म इसको करने चाहिए, कौन सी भक्ति इसको करनी चाहिए जिससे कि यह अपने जन्म मरण से मुक्ति हासिल कर सके। मन कर्म किए जा रहा है और भुगतान के लिए फिर इसे ही बार बार आना पड़ रहा है। इंसान इन कर्मों के नीचे दबकर अपनी असलियत की पहचान को भूलकर बैठ गया है। कहाँ का यह रहने वाला है और यह कौन से कर्म कमा रहा है, इसको यह बिल्कुल ही अज्ञानता है।
हमारा मन तो इतना हमें खेल खिला रहा है कि हम तो मालिक से भी वही वस्तुएं मांगते हैं जो इसे अच्छी लगती हैं, और देनी भी मालिक ने ही है। मन तो उसे पूरी कर नहीं सकता, लेकिन हमें अज्ञानता है। गुरु साहब समझाते हैं कि मन जीते जग जीत। जिसने अपने मन को वश में कर लिया उसने तो सारा संसार ही जीत लिया। हमारी इच्छाएं इतनी ज़्यादा हैं कि हमने तो मालिक के ऊपर मन को बिठा दिया। हम तो मांग भी वही रहे हैं जो इसे अच्छा लगता है, वो मांगते ही नहीं जो हमारे भले के लिए है। गुरु साहब संत महात्मा समझाते हैं कि अगर घर में कोई बर्तन है, उसमें रोज़ खाना बनाते हैं और बिना धोए संवारे अगर उसमें खाना बनाते जाएं बनाते जाएं तो बर्तन कितना गंदा मैला हो जाएगा। लेकिन अगर उसी बर्तन को धो संवार कर इस्तेमाल करते हैं तो फिर उसकी चमक दोबारा से वापस आ जाती है। इसी तरह विचार करें, जो हम बर्तन खरीदते हैं चमकदार, वो कोई और है, लेकिन उसके ऊपर जो मैलों की परत चढ़ जाती है, जो धोने से रगड़ने से चली जाती है, वो कोई अलग चीज़ है। इसी तरह हमारा यह जो मन है, यह तो जोत का स्वरूप है, वो मालिक के घर से आया है, लेकिन इसके ऊपर जो कर्मों की मैलों के अलग-अलग पर्दे पड़े हुए हैं, जिसकी वजह से यह मैला हो चुका है, इसको दोबारा से चमक में लाने के लिए हमें क्या करना होगा? हमें संत महात्माओं के कहने लगकर उनके कहे मुताबिक भजन बंदगी करनी होगी, तो धीरे-धीरे फिर इसकी जो मैल है वो उतरती जाएगी और मन की अच्छी अवस्था आने लग जाएगी। बिन गुर शब्दे मन नहीं थोरा, कि गुरु के शब्द के बिना मन की सफाई नहीं हो सकती। किसी कामिल मुर्शिद से वो शब्द, वो नाम का जो सही रास्ता है वो लेकर ही हम इसकी साफ सफाई कर सकते हैं। संत महात्मा समझाते हैं कि जिस तरह कपड़े गंदे हो जाते हैं वो तो हम साबुन से धो सकते हैं, लेकिन इस मन के ऊपर जो पापों की मैल चढ़ी हुई है वो धोई जाती है नामे के रंग, वो नाम के रंग चढ़ने से धोई जाती है। जिस तरह नाम की कमाई करेंगे उसकी लज्जत आएगी। धीरे धीरे मन के ऊपर जो चढ़े हुए कर्मों का बोझ है, पाप है, वो धोपने शुरू हो जाएंगे, वो धोए जाएंगे। इनके बिना, नाम के बिना, भक्ति के बिना हमारा इन कर्मों से छुटकारा नहीं हो सकता। इसीलिए ही महात्मा नाम की कमाई के ऊपर इतना ज़्यादा जोर देते हैं। हम बाहरले तीर्थों में जितनी मर्जी डुबकियाँ लगा लें, लेकिन यह बाहर के धोए जाने से नहीं धुलती। इसीलिए ही वो कहते हैं यह धोपे नामे के रंग, कि नाम के रंग से ही इनका सफाया हो सकता है। फिर आगे समझाते हैं कि कई बार हमारे कपड़ों के ऊपर इतना ज़्यादा गहरा दाग लग जाता है कि अगर धोबी के पास ले जाया जाए तो धोबी भी हाथ खड़े कर देता है कि वो नहीं इसको साफ़ कर सकता। लेकिन हमारे मन को वो कपड़ा अच्छा लगता है तो हम उसे ललारी के पास ले जाते हैं और ललारी उसके ऊपर कोई और गहरा रंग चढ़ा देता है जिसकी वजह से वो दाग नहीं दिखता। इसी तरह ही बीबियां भी कई बार यह शब्द पढ़ती हैं कि रंग दियो जी गूढ़े रंग विच मैलियां ने साडियां रूहां। इसीलिए अगर हमारे मन के ऊपर इतने ज़्यादा बुरे कर्म चढ़े हुए हैं तो वो संतों महात्माओं के नाम के रंग चढ़ने से ही धोए जाएंगे, उनकी कमाई से ही वो सारे विकार दूर होंगे। बाकी बाहर के जितने भी साधन हैं वो एक माहौल बना सकते हैं, अवस्था बनाने के लिए अच्छा वातावरण देते हैं, लेकिन असल जो भक्ति है वो नाम की भक्ति ही है। बाहर के साधन तो हमें अंदर की ओर प्रेरणा देते हैं। अब मन को जैसी जैसी संगत मिलती है, सोहबत मिलती है, उसी तरह के ही यह कर्म कमाने का आदी हो जाता है। और चलते चलते जैसे जैसे लंबा समय गुजरता जाता है, उन किए हुए कर्मों से ही हमारी किस्मत बन जाती है। अगर अच्छे कर्म किए हैं तो सेठ शाहूकार बनकर आ जाते हैं, बुरे विकार किए हैं तो इस दुनिया में हम देख सकते हैं कि कितने दुख ठोकरें खानी पड़ती हैं। हम सब कुछ जानते हुए भी इससे कुछ सीखते नहीं, इससे आगे बढ़ने की कोशिश नहीं करते ताकि दोबारा से हमें यह सब ना सहना पड़े। इंसान का जन्म ही सबसे उत्तम जन्म है। इसी जन्म में हम मालिक की भजन बंदगी कर सकते हैं। मालिक ने हमें सोचने की, विवेक की ताकत दी है ताकि हम अपने अच्छे और बुरे की पहचान कर सकें और सही कदम उठाएं। और यह मौका बार-बार भी नहीं मिलता। इसके लिए तो देवी देवता भी तरसते हैं। संत महात्मा अक्सर समझाते हैं अपनी वाणियों में कि इंसान का चोला ही एक ऐसा चोला है जिसमें बैठकर हम मालिक की भक्ति कर सकते हैं। और इस को पाने के लिए देवी देवता भी तरसते हैं, क्योंकि मनुष्य के शरीर को नर नारायणी देह कहकर बयान किया गया है।
ये हरि का मंदिर शरीर इसको कहकर बयान किया गया है। हर मंदिर ए शरीर है, ज्ञान रतन प्रगट होए। कि मालिक का जो असली घर है वो यही हमारा शरीर है। इसी के अंदर मालिक के होने का, उसके वजूद का हमें एहसास होता है। संतों महात्माओं के बताए हुए रास्ते को अपनाकर नाम शब्द की कमाई कर कर, और जब नाम की कमाई मन करता है इसको ऊंची से ऊंची वो लज्जत मिल जाती है जिसको चखने के बाद मन फिर दोबारा से गलतियां करने के और ख्याल तक नहीं करता, और इसने अपनी जो पहले वाली अवस्था होती है वो पा ली होती है, तो दोबारा फिर वो बुरे रास्ते पर नहीं चल सकता। इसीलिए संत महात्मा Swami Ji Maharaj समझाते हैं कि धुन सुनकर मन समझाई कि अपने मन को उस शब्द के साथ जोड़ो ताकि यह उसको सुनकर समझ में ला सके कि इसके लिए सही और गलत क्या है और जन्म मरण के दुखों से छुटकारा पा सके। तो संगत जी, आज के इस Satsang में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह से ही Satsang का वीडियो देखने के लिए और संत मत से संबंधित अपडेट जानने के लिए। राधा स्वामी जी।